हाय दोस्तों, दो तीन दिन हम वीडियो पोस्ट नहीं कर पाए आपका कहानी का। चलिए आज अड़तीसवां कहानी आपको सुना रहा हूं। कहानी बड़ी छोटी कहानी है, लेकिन अभी जो हमारे मेंटेलिटी है, खास करके युवा लोग का, उसके ऊपर एक बहुत अच्छा सीख है इस कहानी में। एक बार दो गरीब लड़का, राजा और राजीव, दो लड़का कहीं किसी दूसरे शहर में कमाने जा रहा था। तो रात में चला, जिस ट्रेन में चढ़ना था दूसरा ट्रेन में चढ़ गया, तो उस शहर में नहीं पहुंच पाया जहां पहुंचना था। अब जिस शहर में वो पहुंचा वो एकदम अनजान शहर था। अब राजा राजीव को तो एकदम भौचक्का लग रहा है कि भाई कहां पहुंच गए। और उसके बाद भी अगल बगल जिसको देख रहे हैं सब मुस्लिम आदमी है। तो उसको लगा कौन शहर में आ गए, बड़ा उसको अटपटा सा लग रहा है। और इतने देर में एकदम सुबह पार करके दोपहर हो गया, भूख भी पूरा लगा हुआ है, एकदम कुछ नहीं समझ में आ रहा है। दूर में देखा एक मस्जिद है, तो बोला कि एक काम करते हैं। राजा कहा कि राजीव चलो हम लोग उस मस्जिद में मौलवी जी से कुछ हेल्प लेते हैं। बोला हाँ बहुत अच्छी बात है। लेकिन राजा ने कहा, लेकिन राजीव हम लोग को हिंदू बन के वहां नहीं जाना है, हम लोग अपना नाम चेंज कर लेते हैं, मेरा नाम राजा खान रख लेते हैं और राजीव त्रिवेदी तुम कुछ दूसरा नाम रख लो। राजीव त्रिवेदी ने कहा कि नहीं, मैं नाम नहीं बदलूंगा, तुम्हें बदलना है बदलो, हम नाम नहीं बदलेंगे। गया और मौलवी जी जैसे देखे कि दो अनजान आदमी आए हैं, दौड़ते हुए आए, बोले कि क्या बात है। बोले देखिए ना, हम लोग ऐसे ऐसे शहर से हैं, हम लोग इस शहर में जाना था, हम लोग रास्ता भटक गए हैं और यहाँ चारों ओर घूम रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो मस्जिद दिखा तो हम लोग आए, मैं हूं राजा खान और ये हैं राजीव त्रिवेदी जी। तो मौलवी जी कहते हैं अब्दुल इधर आओ। एक छोटा सा लड़का आया, कहा कि एक जगह बढ़िया से खाना परोस के ले आओ, और राजीव जी को भरपेट खाना खिलाओ, ये लोग खाए नहीं है रात से। और राजा खान के ओर ताक के बोलते हैं कि राजा खान, रमजान की पांचवी रोजा मुबारक हो। अब सोचिए उस समय राजा खान की क्या स्थिति हुई होगी। दोस्तों, अपना आइडेंटिटी आपको नहीं खोना है किसी भी हालत में, और मन में किसी तरह का पूर्वानुमान, पूर्वाभ्यास वो सब नहीं रखना है, पूर्वाग्रह नहीं रखनी है। ये रखेंगे तो जिंदगी में केवल दुख ही मिलेगा। आप ईमानदारी पे रहें, सच्चाई पे रहें, अपनी सच्चाई को छुपाए नहीं, तो आपको जिंदगी में धोखा नहीं मिलेंगे।
उम्मीद करता हूं ये कहानी आपको बड़ा सीख देगा। और आज के युग में हम अपना आइडेंटिटी छुपाए फिरते हैं, हम अपना आइडेंटिटी छुपाए फिरते हैं, जिसके चलते हमको लगता है कि हमको फायदा हो रहा है, एक्चुअली आपको फायदा नहीं हो रहा है, आपको दिक्कत जाना पड़ता है। तो कोशिश करें इस कहानी से सीख लेने का, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करें कि ज्यादा से ज्यादा आदमी तक पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद, बने रहिए, सौ कहानी तैयार है।